खबर 24 न्यूज़, सच वही जो दिखेगा।
गुमला शहर के भीड़भाड़ वाले शास्त्री नगर मोहल्ले को कोरोना के बढ़ते प्रकोप के मद्देनजर कंटेनमेंट जोन घोषित करते हुए सील कर दिया गया है। बता दें कि इस मोहल्ले के जिस घर से मां बेटी कोरोना पॉजिटिव निकली थी, अब उसी घर से तीन और लोगों के कोरोना पॉजिटिव पाए जाने के बाद सभी पीड़ितों को स्थानीय कोविड-अस्पताल गुमला में आइसोलेट किया गया है। पहले दो मरीज के अलावा उस घर के शेष आठ सदस्यों का सैंपल लिया गया था। अब तक चार लोगों का रिपोर्ट आया, जिसमें तीनों पॉजिटिव पाए जाने के बाद घर के कुल मरीजों की संख्या बढ़कर पाँच हो गई है, जबकि शेष चार सदस्यों का रिपोर्ट आना अभी बाकी है। इधर एक ही घर के पाँच लोगों के पॉजिटिव पाए जाने के बाद प्रशासन द्वारा मोहल्ले को सैनिटाइज कराया गया है और शुक्रवार की सुबह से मोहल्ले को सील करते हुए लोगों के बाहर निकलने अथवा बाहर से किसी के मोहल्ले में प्रवेश पर पाबंदी लगा दी गई है। इस संबंध में अनुमंडलीय पदाधिकारी जितेंद्र देव ने बताया कि कोविड 19 से जुड़े गाइडलाइन के अनुरूप उस एरिया के सभी घरों का सर्वेक्षण कर परिवारों की सूची बनाई जा रही है। एहतियाती कदम उठाए हुए हैं। मोहल्ले को प्रॉपरली सैनिटाइज किया जा रहा है। सुरक्षात्मक उद्देश्य से प्रभावित क्षेत्र को कंटेनमेंट जोन घोषित कर मेडिकल टीम और पुलिस प्रशासन की तैनाती करते हुए आवाजाही पर रोक लगा दी गई है। रोजमर्रा की जरूरतों की पूर्ति के वास्ते अलग से प्रबंध के आदेश दिए गए हैं। उधर स्थानीय लोगों में इतनी बड़ी तादाद में एक ही परिवार के लोगों के पॉजिटिव पाए जाने के बाद भय और दहशत व्याप्त है। तो कई लोगों का कहना है कि प्रशासन की ओर से समूचे एरिया को सही तरीके से सैनिटाइज नहीं किया गया है। लोगों ने पूरे क्षेत्र को सही ढंग से सैनिटाइज करने और तमाम सुरक्षात्मक कदम उठाने की मांग प्रशासन से की
जगहों में जहाँ से कि मूल रूप से यहाँ का निकास या मतलब प्रवेश द्वार या निकास द्वार कहा जाए, वहाँ चार जगहों में सील किया गया और ये पूरी तरह से बाहर आवाजाही पर प्रतिबंध लग गया और जो भी इसका उल्लंघन करेंगे नियम संगत।
है। गुमला सजीत सोनी की रिपोर्ट।